हेलो दोस्तो, आपने एपी फिस तो जरूर पी होगी, ये काफी तेज होती है, लेकिन आपने कभी एपी फिस को फैक्टरी में बनते हुए देखा है? क्या इसमें एपल का रियल जूस मिलाया जाता है? या सिर्फ ये एक ड्रिंक है, अधर ड्रिंक्स की तरह? इनी सवालों के आपने बाद एग्रो के मालिक प्रिकास चोहान ने एपी फिस में खूब मेहनत की है, जिसकी बदोलत आज हर कोई एपी फिस के बारे में जानता है, जब पहली वाल लोगों की जिवान से एपी फिस का पहला घूंट गले के अंदर जाता है, तो उनको किसी दारू के पीने जैसा ही अनुवव होता है, जिस वज़ा से लोगों ने इसे बच्चों की मदीरा पी बोला, लेकिन क्या बाकि इसमें मदीरा मिली होती है, यानि शराब मिली होती है, ये तो हमें तब ही पता चलेगा, जब हम इसकी मैनिफेक्चिरिंग प्रॉसस देखेंगे, आईए जान प्रॉसस देखेंगे, इसमें लगतार कन्वेर वैड से एपल्स को पानी से गुजारा जाता है, ताकि इसमें जो भी कंकर पत्तर गलती से रह गए हों, उन्हें अलग किया जा सके, यहां से निकलने के बाद इन्हें ठंडे पानी से फिर से एक और बार धोया जाता है, अब इसे बाद में इनसे जूस निकालने में ज़्यादा मुदत मिलती है, इसके बाद ग्रेटिड एपल्स को मेसरेशन रेजर वोईजर में भेज दिया जाता है, जहां इन्हें 60-90 मिनट तक रहना होता है, यहां से बाहर आने के बाद इन्हें एक हाइडरोलिक प्रेस मशीन मे दूसरी तरफ से बाहर आते हैं, यहां पर इस जूस का कुछ सेंपल क्वालिटी के लिए टेस्ट किया जाता है, और जैसे ही यहां से इसे क्लीन चिट मिल जाती है, इसे आगे भीज़ जाता है, अगले स्टैप में इस जूस को पहली बार फिल्टर किया जाता है, और इसमे ठंडा करके बापस 50 डिग्री सेल्सेस तक लाया जाता है इससे जूस में मौझूद सभी इंप्यूरिटीज मीट जाती है और साथी जूस को अब ज्यादा बक्त तक श्टोर भी किया जा सकता है अब हमारा एपल जूस लगबक तयार है यहां से निकल कर इस जूस को फ्लेवर कलर, कलर, कलेरिटी और नेचरल फ्रूट सूपर कंटेंट के लिए चेक किया जाता है एपल जूस लगतार अक्टूबर के महीने में ही बनाया जाता है क्योंकि उसी वक्त आपको सेब देखने को मिलते हैं इसलिए ये जरूरी है कि साल भर सप्लाई जारी रखने के लिए य आपके गले को दारू की तरह फिज ने चंद सेकेंडों के लिए जकल लिया होगा उसी टेस्ट को यहां इस मशीन में बनाया जाता है जिसके लिए इसमें वाटर, सूगर यानी चीनी, एपल जूस जो की 12 से 18% होता है और एपीफिज का टेस्ट देने के लिए इसमें कारव आजिंग सेक्शन तक पहुंचते हैं जहां मशीनों की मदद से छोटी और बड़ी बोटल्स में एपीफिज को भर दिया जाता है इसके बाद इन्हें सील कर दिया जाता है अब एपीफिज आपके पीने के लिए पूरी तरह से तयार है दोस्तों ये थी आज की वीडियो ए आक्टरी में कैसे बनाया जाता है आपको एपीफिज कैसी लगती है हमें कॉमेंट करके ज़रूरत आएं वीडियो को लाइक शेयर करना न भूलें